आपका स्वागत है हमारे channel terrace garden with adenium में। आज हम अपने गार्डन से विंटर की फर्स्ट हार्वेस्टिंग करेंगे और देखते हैं आगे वीडियो में कि हमने अपने गार्डन में क्या-क्या लगाया है और क्या-क्या हार्वेस्ट किया है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये देखिए बैगन लगे हुए हैं और ये देखिए ये लॉन्ग बैगन है। और देखिए हार्वेस्टिंग तो मेरे बच्चे ही करते हैं क्योंकि उन्हें बड़ा मज़ा आता है हार्वेस्टिंग में। तो सबसे पहले ये लॉन्ग जो ब्रिंजल हैं वो हैं, और ये वो बैगन का प्लांट है जो मैंने कटिंग से लगाया था बारिश के समय, और इसका वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किया था। और अभी मैंने कुछ बैगन के नए प्लांट्स लगा लिए हैं, तो इन प्लांट्स को मैं अब निकाल दूंगा, जो पुराने प्लांट्स हैं इनको हटा दूंगा मैं, क्योंकि बैगन की इतनी ज़्यादा आवश्यकता होती नहीं है, क्योंकि इस इन्हीं प्लांट में इतने बैगन आ जाते हैं कि हम खा भी लेते हैं और आस पड़ोस में दे भी देते हैं। तो ये देखिए ये पुराने प्लांट्स हैं। और ये देखिए ये मैंने अभी मूली लगाई है और इन्हें अभी मूली लगाए को मेरे को सत्रह अठारह दिन ही हुए हैं। और मैंने इसकी जो लीव्स हैं इनके पराठे बहुत अच्छे बनते हैं, तो मैंने अभी लीव्स की हार्वेस्टिंग करी है इनकी। और जो मूली के पत्ते हैं इनकी सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनती है। तो मैंने अभी सिर्फ इनके पत्ते ही तोड़े हैं। और मूली पैंतीस से चालीस दिनों के अंदर निकालने के लिए तैयार हो जाती है। और ये मैंने अभी छोटे ही ग्रो बैग में लगाई है। ये नौ इंच का हाइट इसकी नौ इंच नौ इंच है। वैसे मूली हमें बारह से पंद्रह इंच के ग्रो बैग में लगाना चाहिए। उस समय मेरे पास पॉट अवेलेबल नहीं था। और ये देखिए ये मूली के पत्ते और इतने बैगन की हार्वेस्ट करी है, हार्वेस्टिंग करी है मैंने।
और कुछ बैगन अभी और लगे हैं जो दो से तीन दिनों में तोड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे, जो मैं आपको अभी आगे वीडियो में बताऊंगा। इस समय आप मूली तो अपने गार्डन में ज़रूर लगा ही लीजिए, क्योंकि मूली यदि आप अभी भी लगाते हैं मूली तो 35 से 40 दिनों के अंदर मूली आपके खाने के लिए तैयार हो जाएगी। और उसी पॉट में आप मूली की एक बार और फसल ले सकते हैं। और यदि आपके किसी और पॉट में जिसके अंदर आपके कोई प्लांट लगे हैं, उनमें भी साइड में एक दो बीज डालकर आप मूली आसानी से ले सकते हैं। मैं मूली के लिए एक सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाऊंगा जल्दी ही कि मूली कैसे ग्रो करें, क्योंकि मैं तो मार्केट से सीज़न में मूली एक भी बार नहीं लाता हूँ। तो इसलिए मूली, शलजम तो आप ज़रूर लगाइए। चुकंदर को ज़रूर थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन मूली आप विंटर ही विंटर में दो बार एक ही पॉट से हार्वेस्ट कर सकते हैं आप। ये देखिए, ये लॉन्ग बैगन, देखिए तीन दिन पहले तोड़े थे मैंने बैगन, और आज फिर ये, और ये देखिए ये भुर्ते वाले बैगन हैं, जो गोल बैगन आते हैं बड़े, वो मैंने अभी छोड़ दिए हैं। और ये देखिए ये अदरक, मैंने जो ये आटे की दस किलो की बोरी आती है, बैग आते हैं जो, ये उन्हीं में अदरक लगाया है तीन पॉट में। उसमें से एक जो एक बैग है उसका अदरक मैं निकालूंगा आज, क्योंकि विंटर प्लांट्स लगाने के लिए हमारे पास पॉट भी लिमिटेड होते हैं और सॉइल भी लिमिटेड ही होती है, क्योंकि हम terrace पे गार्डनिंग करते हैं। तो अब मुझे विंटर के फ्लावर के प्लांट्स लगाने हैं, इसलिए मैंने पुराने बैगन के तो ये अदरक के और भी कुछ पॉट खाली करे हैं, ताकि मुझे सॉइल, ये देखिए कितनी अच्छी अदरक निकली है, जबकि ये भी मैंने बारिश के समय ही, बारिश में ही लगाई है ये। वैसे अदरक को टाइम लगता है और हमें इसे गर्मी के स्टार्टिंग में ही निकालना चाहिए था। ये देखिए एक पॉट में इतनी अदरक, और यदि मैं तीनों पॉट की निकाल लेता तो एक किलो से ज़्यादा अदरक मुझे मिल जाती। ये देखिए आज ये हार्वेस्टिंग करी है इतनी। ये बड़े वाले ग्रीन बैंगन है। और ये देखिए मैंने तीन पॉट में जुकीनी के भी प्लांट लगाए हैं और अब तो इसमें फ्रूटिंग भी स्टार्ट हो गई है।
और जुकीनी भी आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाइए। इससे हमें पैंतीस चालीस दिनों में, पचास दिनों के अंदर अंदर हमें इसमें, इससे फ्रूट्स मिलना शुरू हो जाते हैं। और तो मैं जुकीनी पे भी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो आप हमारा चैनल देखते रहिए इसी तरह। और यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you.